Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम कर रहे हैं nta abhyas app में चैप्टर वाइज क्वेश्चन और हमारा चैप्टर है आज का biological classification. इस चैप्टर के अंदर टोटल थर्टी क्वेश्चंस है, तो ये वीडियो कंप्लीट देखने के बाद हमें बताना कमेंट बॉक्स में कि आपके थर्टी में से कितने क्वेश्चन जो वो करेक्ट होते हैं। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्यों? क्योंकि एनटीए ही आपका NEET का एग्जाम बनाता है और एनटीए की ही ऑफिशियल जो ऐप है उसके ऊपर से ये क्वेश्चन हमने उठाए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, find the incorrectly match pair, यानी हमें यहाँ पे बताना है कि कौन सा जो मैचिंग यहाँ पे पेयर है उनमें से कौन सा इनकरेक्ट है। ऑप्शन ए दिया गया ईस्ट सैक्रोमाइसिस, ऑप्शन बी दिया गया Neurospora Drosophila of the plant kingdom, option C दिया गया Ustilago smut causing fungi and option D दिया गया morels and truffles edible mushroom. तो सबसे पहले बात करते हैं ईस्ट की। तो ईस्ट क्या होता है? सैक्रोमाइसिस सर्वेसिस ही होता है, ओके, जो बेकर ईस्ट भी जिसको हम बोलते हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ जो है वो तो बिल्कुल करेक्ट है, हमसे क्या पूछा है? इनकरेक्ट पूछा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं न्यूरोस्पोरा की। न्यूरोस्पोरा क्या है? Drosophila of the plant kingdom. अब देखिए यहाँ पर ये जो लिंक है वो है हमारा जेनेटिक्स से। अब ड्रोसोफिला जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है जेनेटिक्स के अंदर उनके ऊपर स्टडी करने के लिए, और इसी तरह जो न्यूरोस्पोरा होता है जो आपकी फंजाई होती है उसको भी बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है किसके अंदर? जेनेटिक्स के अंदर। और आप ये बायोटेक्नोलॉजी के अंदर पढ़ते भी हो कि न्यूरोस्पोरा वगैरह यूज़ की जाती है काफ़ी हद तक। तो यहाँ पर ड्रोसोफिला भी यूज़ किया जाता है और न्यूरोस्पोरा भी यूज़ किया जाता है। इसी वजह से न्यूरोस्पोरा को जो है वो Drosophila of the plant kingdom भी बोला जाता है। तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है Ustilago that is smut causing fungi, ये बिल्कुल सही है, ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है morel and truffles edible mushroom. अब मोरल्स एंड ट्रफल्स जो आते हैं वो एस्कोमाइसिटीज के अंदर आते हैं, वो एडिबल जरूर हैं, बट यहाँ पे देखिए मशरूम, मशरूम नहीं है। मशरूम किसके अंदर आ जाते हैं? मशरूम आ जाते हैं आपके बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर, और मोरल्स एंड ट्रफल्स किसके अंदर आते हैं? एस्कोमाइसिटीज। तो एडिबल तो जरूर है बट ये मशरूम है क्या? जी नहीं, मशरूम ये नहीं है। तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट हमारा ऑप्शन डी जो है वो हमारा आंसर आ जाएगा, क्योंकि ये क्या है? इनकरेक्ट मैच है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट होता है। सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। A the true nucleus is absent in, यानी जो ट्रू न्यूक्लियस है वो प्रेजेंट नहीं होता है, एब्सेंट किस में होगा? एनाबिना में, म्यूकर में, क्लेविसेप्स में या फिर वोल्वोक्स के अंदर। अब ट्रू न्यूक्लियस यानी प्रोकैरियोटिक या यूकैरियोटिक यहाँ पे बात कर रहा है, तो ट्रू न्यूक्लियस एब्सेंट किसके अंदर होगी? जो प्रोकैरियोटिक होंगे, और प्रेजेंट किसके अंदर होगी? जो यूकैरियोटिक होंगे। अब आपका म्यूकर हो गया, क्लेविसेप्स हो गया और वोल्वोक्स हो गया, ये सभी आपके यूकैरियोटिक है, तो इनके अंदर तो क्या होगा? आपका ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट होगी। बट एनाबेना नोस्टोक आपके साइनोबैक्टीरिया के अंदर आते हैं और इन ये प्रोकैरियोटिक होते हैं, यहाँ पे ट्रू न्यूक्लियस क्या होगी? एब्सेंट होगी। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है, in lichen the role of mycobiont is. अब आपको ये पता होना चाहिए कि लास्ट ही लास्ट में इस चैप्टर के अंदर बता रखा है, तो हमें बताना है कि जो लाइकन होती है उसके अंदर माइकोबायंट का रोल क्या होता है। Okay, provide the food for the algae, provide the protection, encourage and absorption for the algae, release oxygen for the algae या फिर fixes the atmospheric nitrogen for the algae.
सिंपल से देखिए, यहाँ पर जो आपका माइकोबायोंट होता है, माइकोबायोंट कौन सा होता है, फंजाई, और जो आपका फाइकोबायोंट होता है वो कौन सा होता है, एल्गी होता है। तो यहाँ पर जो आपका माइकोबायोंट होता है वो क्या करता है, प्रोटेक्शन को प्रोवाइड करता है, एनकरेज भी करता है और एब्जॉर्प्शन फॉर द एल्गी भी करता है। तो ये सभी काम करता है। तो वहाँ पे आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। Which of the following set of bacteria are found to be very useful in genetic engineering experiment? तो कौन से ऐसे बैक्टीरिया है जो जेनेटिक इंजीनियरिंग एक्सपेरिमेंट में सबसे ज़्यादा यूज होते हैं? Nitrosomonas and Klebsiella, Rhizobium and Diplococcus, Nitrobacter and Azotobacter, E coli and ecto Agrobacterium. तो जो आपका इस्केरिया है यानी जो आपका ई कोलाई है वो आपने बायोटेक्नोलॉजी के अंदर पढ़ा था। इसके अलावा आपने पढ़ा था एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियन। ओके, तो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियन और ई कोलाई जो आपने बायोटेक्नोलॉजी के अंदर सबसे ज़्यादा पढ़ा था, कितना ज़्यादा यूज़ किया गया था जेनेटिक इंजीनियर के अंदर, तो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ये दोनों बैक्टीरिया जो वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग एक्सपेरिमेंट के अंदर। ओके, तो हम आगे बढ़ने से पहले एक बार देख लेते हैं, अगर आपको Biology के ऐसे नोट्स चाहिए जहाँ पर हर टॉपिक के साथ मेंशन किया हो कि वो किस कौन से ईयर में आ चुका है उस टॉपिक से क्वेश्चन। लाइक यहाँ पर जो आपका प्रोटिस्टा है, यहाँ पर ये टोटल NEET 2017 में आ चुका है, 15 में, 16 में, 17 में, 18 में, यानी इस लाइन से 16 में, 17 में, 15 में। तो इस तरह से अगर आपको चाहिए, जैसे वायरोइड का आपका NEET 2009 में, 15 में, 16 में, 17 में, 19 में, NEET 2020 में भी यहाँ से आया था, इस लाइन से भी, यहाँ से भी। तो अगर आपको इस तरह के Biology के नोट्स चाहिए तो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वो फिफ्थ है। यहाँ पे बोला गया सेलेक्ट द इनकरेक्ट मैच। हमसे यहाँ पे पूछा गया कि कौन सा इनकरेक्ट मैच है। फर्स्ट है एल्गल फंजाई को बोला गया एल्ब्यूगो, फंजाई इम्परफेक्टाई में बोला गया है कोलेटोट्राइकम, क्लब फंजाई में बोला गया एस्परजिलस एंड सेक फंजाई में बोला गया है न्यूरोस्पोरा। अब सबसे पहले हम बात करते हैं, देखिए जो आपकी एस्कोमाइसिटीज होती है, एस्कोमाइसिटीज को हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं सेक फंजाई। और जो आपकी एल्गल फंजाई होती है उसको हम क्या बोलते हैं, जो आपकी फाइकोमाइसिटीज होती है उसको बोला जाता है एल्गल फंजाई। और उसका एग्जाम्पल है, आपको पता होना चाहिए फाइकोमाइसिटीज का कौन सा, एल्ब्यूगो, तो ये तो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट अब आते हैं फंजाई इम्परफेक्टाई। फंजाई इम्परफेक्टाई हम बोलते हैं जो इम्परफेक्ट फंजाई है ड्यूट्रोमाइसिटीज, और उसका एग्जाम्पल आता है आपका कोलेटोट्राइकम, तो ये भी बिल्कुल सही है, हमसे इनकरेक्ट पूछा गया। नेक्स्ट है क्लब फंजाई एस्परजिलस। अब एस्परजिलस तो सही है, बट यहाँ पर जो आपका क्लब फंजाई जो होता है, क्लब फंजाई हम किसको बोलते हैं, बेसिडियोमाइसिटीज को बोलते हैं, और बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर एस्परजिलस आता नहीं है। ओके, तो यहाँ पर सिंपल सा ये समझ लीजिए कि ये जो क्लब फंजाई होते हैं वो बेसिडियोमाइसिटीज होती है, और जो सेक फंजाई होती है वो आपकी एस्कोमाइसिटीज होती है, और एस्परजिलस आपका एस्कोमाइसिटीज के अंदर आता है। तो यहाँ पर जो ये लिखा हुआ है ये हमारा गलत लिखा हुआ है, और सेक फंजाई जो होती है वो एस्कोमाइसिटीज ही होती है, और उसके अंदर न्यूरोस्पोर आता है, ये बिल्कुल करेक्ट है। तो क्लब फंजाई बेसिडियोमाइसिटीज होती है, बट उसका एग्जाम्पल एस्परजिलस नहीं है, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी।
ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन जो है वो हमारा वायरस से है। हमारे पास ये डायग्राम दिया गया, हमें बताना है कि ए बी सी डी यहाँ पर क्या है। ऑप्शन ए में बोला गया A is head, B is sheath, C is collar, D and tail fibres. Option B में बोला गया A is head, B is collar, C is sheath and D is tail fibre. C में बोला गया A is collar, B is tail fibre, C is head, D and sheath. और ऑप्शन डी में बोला गया that A is tail fibre, B is head, C is sheath and D is collar. तो प्योर एनसीईआरटी है। ये ए वाला हमारा जो पोर्शन है वो क्या है, हमारा हेड है। ओके, तो यहाँ पर ये ना कॉलर है या ना, ना ही टेल फाइबर है। बी जो है वो हमारे पास क्या है, यहाँ पर कॉलर है, और सी जो है वो क्या है, सीथ है, और डी क्या है, टेल फाइबर है। तो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर बोला गया a class of fungi in which sex organ are absent but plasmogamy is brought about by the fusion of two vegetative cell is, यानी ऐसी कौन सी क्लास ऑफ फंजाई है जिसके अंदर सेक्स ऑर्गन एब्सेंट होते हैं बट जो प्लाज्मोगेमी होती है उसकी वजह से जहाँ पे फ्यूजन होता है टू वेजिटेटिव सेल के अंदर, और उसके बाद में किसका फॉर्मेशन होता है, बेसिडियम का। किसका फॉर्मेशन होगा, बेसिडियम का। तो यहाँ पर ये किसके अंदर आएगी, फाइकोमाइसिटीज में, बेसिडियोमाइसिटीज में, ड्यूट्रोमाइसिटीज में, जाइगोमाइसिटीज में। तो ये आएगी हमारी बेसिडियोमाइसिटीज में। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो एट देख लेते हैं। यहाँ पे बोला गया है which of the following statement regarding viruses is are correct. तो हमें बताना है कि वायरसेस से रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट जो है वो हमारी बिल्कुल करेक्ट है। तो सबसे पहले देखिए, these are cellular infection nucleoprotein particles, they can be grown in a cultural medium. Third लिखा हुआ है जेनेटिक मटेरियल is either DNA और RNA but never both. And fourth statement लिखा गया they can be crystallise. They are cellular, जी नहीं, वो सेलुलर तो कभी होते ही नहीं है। कौन, आपके वायरस, और वायरस के बारे में पूछा गया तो सेलुलर तो वो होते ही नहीं है। They can be grown in a culture medium, जी नहीं, क्योंकि वो तो पैरासाइट की तरह होते हैं, हमेशा पैरासाइट रहते हैं, उनको होस्ट चाहिए। ओके, और तो यहाँ पर ये कभी कल्चर मीडियम में ग्रो नहीं कर सकते। जेनेटिक मटेरियल आइदर डीएनए और आरएनए बट नेवर बोथ, जी हाँ ये बिल्कुल सही लिखा गया है। और दे कैन बी क्रिस्टलाइज, ये भी बिल्कुल सही है। तो थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल करेक्ट लिखा गया है। तो वहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो नाइन देख लेते हैं। Red ocean tide can be due to, red ocean tide जो है वो किसकी वजह से आ सकती है, ग्रेसिलेरिया, गोनियोलॉक्स, पोरफायरा या फिर नोस्टॉक की वजह से। तो रेड ओशियनिक टाइड जो होती है वो आ सकती है गोनियोलॉक्स की। ये किसका एग्जाम्पल है, आपका डाइनोफ्लेजिलेट का एग्जाम्पल है। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो टेंथ देख लेते हैं। Select the incorrectly match pair, यहाँ पर भी हमें इनकरेक्टली मैच पेयर बताना है। फर्स्ट है amoeboid protozoan have silica cell in the marine form. Second लिखा गया है फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन के बारे में कि have infectious spore like stage. C में सिलिएटेड प्रोटोजोन के अंदर लिखा गया है कि have a gullet that open to the outside. And D यानी आपका स्पोरोजोन के अंदर लिखा गया है दैट ऑल आर एंडोपैरासाइट।
सबसे पहले बात करते हैं एमोइबॉइड प्रोटोजन के अंदर, तो यहाँ पर इनके अंदर सिलिका शेल होती है, मेराइन फॉर्म में बिल्कुल सही लिखा गया है। Flagellated protozoan have infective spore like stage, ये स्पोरोजोन के अंदर होती है, फ्लैजिलेटेड के अंदर नहीं होती है। यहाँ पे स्पोरोजोन आना था, उनके अंदर इन्फेक्टिव स्पोर हो जाती है, तो ये हमारा इनकरेक्ट है। तो हमारा यहाँ पे हमसे इनकरेक्ट ही पूछा तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। सिलिएटेड प्रोटोजन के अंदर गलेट होती है, जैसे आपका पैरामीशियम और स्पोरोजोन जो होते हैं वो सभी पैरा, एंडोपैरासाइट होते हैं, तो ये बिल्कुल सही है, आंसर आ जाएगा हमारा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो इलेवंथ है, यहाँ पे बोला गया रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट। यहाँ पे ध्यान से हमें चार स्टेटमेंट लिखी गई, सॉरी तीन स्टेटमेंट लिखी गई ए बी सी, तो हमें स्टेटमेंट पढ़नी है। फर्स्ट लिखा गया है मोस्टली मेराइन एंड फोटोसिंथेटिक, यहाँ पे बोला गया कि ज़्यादातर ये मेराइन और फोटोसिंथेटिक होते हैं। बी में बोला गया appear yellow, green, brown, blue और red depending on the main pigment present in their cell. And C लिखा गया have two flagella lying perpendicular to each other. The above statement are assign to. तो ये जो तीन स्टेटमेंट लिखी गई है कि ये मोस्टली मेराइन होते हैं, फोटोसिंथेटिक हो सकते हैं, येलो, ग्रीन, ब्राउन, ब्लू जो भी उनके अंदर पिगमेंट होता है उस तरह के वो अलग अलग कलर के हो सकते हैं, और दो फ्लेजिला होते हैं परपेंडिकुलर एक दूसरे के। तो ये किसको बताता है? यहाँ पर सिर्फ डायग्राम बेस्ड है, या इस डायग्राम पे यानी ये इस ऑर्गेनिज्म को बता रहा है, या फिर ये इस ऑर्गेनिज्म को बता रहा है, या फिर ये इस ऑर्गेनिज्म को बता रहा है, या फिर इस ऑर्गेनिज्म को बता रहा है। अब सबसे पहले बात करते हैं ये सारी जो स्टेटमेंट है वो किसके लिए लिखी गई है। ये सारी स्टेटमेंट जो है वो प्योर एनसीईआरटी बेस्ड है और ये आपकी कॉपी गई है किसके लिए, डाइनोफ्लैजिलेट के लिए। और डाइनोफ्लैजिलेट का डायग्राम जो है वो हमारा यही वाला है, तो हमारा आंसर आ जाएगा option A, diagram based question था। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं, algal fungi are placed in. अभी हमें बता चुका हूँ एल्गल फंजाई जो होती है वो क्या होती है, किसको बोलती हैं। तो हमसे ये पूछा गया कि एल्गल फंजाई एस्कोमाइसिटीज, बेसिडियोमाइसिटीज, फाइकोमाइसिटीज या फिर ड्यूट्रोमाइसिटीज। तो एल्गल फंजाई जो होती है वो आपकी फाइकोमाइसिटीज होती है, सेक फंजाई एस्को, क्लब फंजाई बेसिडियो और फंजाई इम्परफेक्टाई आपकी ड्यूट्रो। हमारा आंसर आ जाएगा फाइकोमाइसिटीज क्योंकि हमसे एल्गल फंजाई पूछी गई है। ओके, नेक्स्ट हमसे क्वेश्चन है which one of the following is an incorrect statement regarding mycoplasma. हमसे पूछा गया कि माइकोप्लाज्मा के लिए कौन सी एक स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। They lack a cell wall, they are smallest living cell, they can not survive without oxygen और they are pathogenic in plants and animals. तो हमसे इनकरेक्ट पूछा गया, उनके पास सेल वॉल नहीं होती, बिल्कुल सही है। वो सबसे स्मॉलेस्ट लिविंग सेल होते हैं, बिल्कुल सही है। They can not survive without oxygen, ये गलत है क्योंकि वो सर्वाइव विदाउट ऑक्सीजन कर सकते हैं, they can survive without oxygen. तो यहाँ पर ये लिखा है दे कैन नॉट, तो ये गलत लिखा हुआ है, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लेते हैं। यहाँ पे बोला गया है which of the following is an edible fungus. तो कौन सा यहाँ पर एडिबल फंगस हो सकता है? मोरल्स हो सकता है, पेनिसिलियम हो सकता है, एगेरिकस हो सकता है, या फिर मोर देन वन ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो सकता है। मोरल्स एंड ट्रफल्स तो हमने अभी पढ़ा था कि ये तो एडिबल होते हैं। पेनिसिलियम जो आपका वो नहीं होता है, बट अगेरिकस, अगेरिकस हम किसके अंदर आता है? मशरूम। अगेरिकस को ही तो मशरूम बोला जाता है। बेसिडियोमाइसिटीज और मशरूम तो आप सभी जो है किसी न किसी टाइम पे आपने किसी न किसी ने तो जरूर खाया होगा।
तो एगेरिकस भी जो वो भी एडिबल है, तो ए और सी दोनों एडिबल है, तो मोर देन वन ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो 15 देख लेते हैं। Which of the following characters served as the criteria for a five kingdom system of classification is used by R H Whittaker? यानी आर एच विटेकर ने जब फाइव किंगडम सिस्टम बनाया था तो उनमें से कौन-कौन से क्राइटेरिया उसने लिए थे, किस किस कैरेक्टर के क्राइटेरिया उसने लिए थे। ऑप्शन ए दिया गया है cell structure and thallus organisation, B दिया गया है mode of nutrition and reproduction, C दिया गया है फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, या फिर डी है ऑल ऑफ दीज। तो आर एच विटेकर ने सब कुछ इंक्लूड किया था, चाहे वो सेल स्ट्रक्चर या थैलस ऑर्गेनाइजेशन हो, मोड ऑफ न्यूट्रिशन या फिर मोड ऑफ रिप्रोडक्शन हो, या फिर फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप हो, तो आंसर आ जाएगा option D all of these. Okay, next हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वो है 16। Select the correct pair of fungi that belong to the class Basidiomycetes. हमसे यहाँ पे पूछा गया कि बेसिडियोमाइसिटीज जो है उसके एग्जाम्पल कौन से हैं, Peziza and Claviceps, Penicillium and Agaricus, bracket fungi and toadstool, या फिर अल्टरनेरिया एंड कोलेटोट्राइकम। तो सबसे बात करते हैं पेजीजा। तो ये जो आपकी पेजीजा जो है वो किसके अंदर आती है, वो आती है आपकी एस्कोमाइसिटीज के अंदर। अब नेक्स्ट हमारी जो क्लेविसेप्स है वो भी किसके अंदर आती है, एस्कोमाइसिटीज। पेनिसिलियम है ये भी किसके अंदर आती है, आपकी एस्कोमाइसिटीज में। बट अगेरिकस किसके अंदर आती है, बेसिडियोमाइसिटीज, तो ये पेनिसिलियम तो नहीं आती है। ब्रैकेट फंजाई और टोडस्टूल जो होते हैं वो दोनों के दोनों किसके अंदर आते हैं, बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। अल्टरनेरिया और कोलेटोट्राइकम ड्यूटेरोमाइसिटीज के एग्जाम्पल है। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन है diatomaceous earth is basically composed of. जो डाई एटोमेशियस अर्थ होती है वो किससे बनती है, कैल्शियम से, सिलिका से, मैग्नीशियम से या फिर सेलेनियम से। तो वो किससे, सिलिका से, इनडिस्ट्रक्टेबल हो जाती है इसी वजह से। तुम्हारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 18 है। यहाँ पे बोला गया है सेलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। हमें यहाँ पर एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। फर्स्ट लिखा गया the member of Basidiomycetes are commonly known as imperfect fungi. Second है bovine spongiform encephalopathy is caused by prions. C है bacteriophage are usually double strand DNA virus and D है free infectious RNA was discovered by T O Daniel. तो अब यहाँ पर देखिए हमें बताना है कि बिल्कुल इनकरेक्ट कौन सा लिखा है। सबसे पहले डी देख लेते हैं, free infectious RNA was discovered by T O Daniel, तो वो वायरोइड था, ये बिल्कुल सही है। Bacteriophage are usually double strand, ज्यादातर जो वो डबल स्ट्रैंड डीएनए वायरस होती है भी बिल्कुल सही है। Bovine spongiform encephalopathy is caused by, जिसको मैड काउ डिजीज भी बोलते हैं, तो ये भी बिल्कुल सही है, जो प्रायोन से होती है, इन्फेक्टियस प्रोटीन से। The member of Basidiomycetes are commonly imperfect, वो ड्यूटेरोमाइसिटीज को बोला जाता है, बेसिडियो को नहीं, तो ये इनकरेक्ट है, तुम्हारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं 19। यहाँ पे बोला गया था association between algae and fungi occurring. Algae और फंजाई में जो एसोसिएशन होता है वो कि, उसको क्या कहते हैं, लाइकन, पैरासिटिज्म, वायरोइड या फिर माइक्रोराइजा। सबसे आसान है उसको क्या बोलते हैं, लाइकन बोलते हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 20 देख लेते हैं।
The member of class Deuteromycetes reproduce by, तो जो हमारे पास जो ड्यूटेरोमाइसिटीज के मेंबर्स होते हैं वो किससे रिप्रोड्यूस करते हैं? क्या वहाँ पे कोनिडिया फॉर्मेशन होता है, या फिर एंडोजीनियस सेक्सुअल स्पोर होते हैं, या फिर एक्सोजीनियस सेक्सुअल स्पोर होते हैं, या फिर एंडोजीनियस एसेक्सुअल स्पोर्स होते हैं। तो सबसे पहले जो ड्यूटेरोमाइसिटीज होते हैं वहाँ पे कोनिडियो फॉर्मेशन होता है, तो ये तो बिल्कुल सही है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। अब यहाँ पर सेक्सुअल तो होता ही नहीं है, अगर सेक्सुअल होगा तो या तो इसको बेसिडियोमाइसिटीज में या फिर एस्को में भेज दिया जाएगा, तो सेक्सुअल तो यहाँ पे होता ही नहीं है। एसेक्सुअल होता है बट वो एक्सो होता है, एंडो नहीं होता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो 21 देख लेते हैं। The classification system proposed by Linnaeus was a kingdom system of classification. जो लीनस ने प्रपोज किया था वो कितना किंगडम सिस्टम था? 2 kingdom system, 3 kingdom, 4 kingdom या फिर 5 किंगडम। तो कार्ल्स लीनस ने प्लांट और एनिमल किंगडम दो में डिवाइड किया था, तो वो 2 किंगडम सिस्टम था, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो 22 है। A fungus contains cell with two nuclei from different genome. The nuclei do not fuse but divide independently and simultaneously as new cell are formed. It belong to. तो यहाँ पर जो न्यूक्लियाई जो है वो फ्यूज नहीं करती है बट डिवाइड कर जाती है इंडिपेंडेंटली और साइमल्टेनियसली नए सेल्स बना लेती है, तो वो किससे बिलोंग करता है? फाइकोमाइसिटीज में, जाइगोमाइसिटीज में, ड्यूट्रोमाइसिटीज में या फिर बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर। तो, तो यहाँ पर ये जो वो डाइकैरियोनिक फेज की बात करें और डाइकैरियोनिक फेज यहाँ पे किसके अंदर आएगी? बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर आएगी, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वो है 23। यहाँ पे बोला गया select the correct option having useful fungi for human being. तो जो ह्यूमन बीइंग के लिए जो यूजफुल हो सकती है वो कौन कौन सी फंजाई है? Neurospora, Puccinia, Penicillium, Saccharomyces, Puccinia, Ustilago या फिर राइजोपस एगेरिकस। अब न्यूरोस्पोरा जेनेटिक्स के अंदर यूज होती है बट प्यूसिनिया के कहीं नहीं, वो तो रस्ट फंजाई है। पेनिसिलियम जो है वो हम यूज करते हैं किसमें? एंटीबायोटिक्स के लिए, और सैक्रोमाइसिस सर्विसेज जो आपका बेकर ईस्ट हो गया, तो ये दोनों ही काफ़ी यूजफुल है ह्यूमंस के लिए, तुम्हारा आंसर आ जाएगा यहाँ से ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो 24 देख लेते हैं। रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट। तो यहाँ पर 3 स्टेटमेंट दी गई है, कौन कौन सी? Has branch septate mycelium. Second statement लिखी गई है produce conidia for asexual reproduction, and third statement लिखी गई है produce non motile endogenously produce sexual spore. तो यहाँ पर ये तीनों स्टेटमेंट लिखी गई, आगे लिखा गया identify the class of fungus on the basis of the above feature. तो हमें बताने कि किस क्लास से बिलोंग करते हैं, एस्को से, बेसिडियो से, ड्यूट्रो से या फिर फाइकोमाइसिटीज से। तो सिंपल समझिए, has branch septate and mycelium, branch septate और माइसीलियम तो आपका एस्को में भी हो सकता है, ड्यूटेरो में भी हो सकता है। आगे लिखा गया है यहाँ पर बेसिडियो में भी हो सकता है। आगे लिखा गया है कि यहाँ पर conidia for asexual reproduction, asexual reproduction के लिए कोनिडिया एस्को में भी हो सकता है, ड्यूटेरो में भी हो सकता है। Produce non motile endogenously produce sexual spore. अब सेक्सुअल स्पोर जो है वो ड्यूटेरो में तो होता नहीं है, तो एस वो किसके अंदर होता है? एस्को में होता है। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए, एस्कोमाइसिटीज के लिए सभी लाइनें लिखी गई है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 25 है।
Which is not true for fungi. तो फंजाई के लिए कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे इनकरेक्ट है, गलत है। They can be saprophytic, they can be multicellular, they can be photosynthetic, they can be anaerobic. तो जो आपकी फंजाई है वो हमेशा हेट्रोट्रोप रहती है, कभी भी जो वो फोटोसिंथेटिक नहीं होती है। तो दे कैन बी फोटोसिंथेटिक, ये जो है वो इनकरेक्ट लिख रही है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो 26 है, the first scientific attempt to classify organism was by. तो सबसे पहला साइंटिफिक अटेम्प्ट किसने किया था ऑर्गेनिज्म को क्लासीफाई करने में? आर एच विटेकर ने, एरिस्टोटल ने, हैकल ने या फिर लीनस ने। तो सबसे first attempt according to NCERT third या फोर्थ लाइन में लिखा है एरिस्टोटल। अब एरिस्टोटल ने जो प्लांट्स होते हैं उनको ट्रीज अब सब्स में और एनिमल्स को अब रेड ब्लड और नॉन रेड ब्लड में डिवाइड किया था। तो एरिस्टोटल ने सबसे पहले जो वो अटेम्प्ट किया था, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो 27 है, fill in the blanks and choose the correct option. तो यहाँ पर हमें फिल इन द ब्लैंक्स दिया गया है। फर्स्ट में यहाँ पे ए फिल इन द ब्लैंक्स लिखा गया are the sole member of the kingdom Monera. Second में लिखा गया majority of the bacteria show, B में बताना क्या आएगा, मोड ऑफ न्यूट्रिशन। तो यहाँ पे ऑप्शन देख लेते हैं। ए में बोल रहे हैं कि amoeba are the sole member of the kingdom Monera, और यहाँ पर बोला गया majority of the bacteria are saprobic mode of nutrition. ये बोला गया कि ए जो यहाँ पे bacteria are the sole member और यहाँ पे हेट्रोट्रोपिक आएगा, या फिर यहाँ पे ए में बैक्टीरिया या बी में कीमो ऑटोट्रोपिक आएगा, या फिर यहाँ पर ए में प्रोटोजोन या फिर बी में होलोजोइक आएगा। तो यहाँ पर अमीबा तो आएगा नहीं क्योंकि किंगडम मोनेरा जो है उसके अंदर जो मेन आपके होते हैं वो बैक्टीरिया होते हैं, बैक्टीरिया सोल मेंबर होते हैं। मेजोरिटी ऑफ द बैक्टीरिया जो होते हैं वो कीमो ऑटोट्रोप नहीं होते, वो हेट्रोट्रोप होते हैं। तो हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ से ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो 28 है, choose the incorrect statement about phycomycetes. अब यहाँ पर हमें बताना है कि फाइकोमाइसिटीज के लिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। ए स्टेटमेंट लिखा गया है members are found in aquatic habitat, spores are endogenously produced in the sporangium. C लिखा गया है a zygospore is formed by the reductional division that is meiosis. और डी लिखा गया है asexual reproduction take place by the zoospore और बाय एप्लेनोस्पोर। तो यहाँ पे हमें बताना है कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। मेंबर जो होते हैं वो एक्वेटिक हैबिटेट में मिलती है, बिल्कुल सही है। स्पोर जो होते हैं वो एंडोजीनियसली प्रोड्यूस हो सकते हैं स्पोरेंजियम में, ये भी बिल्कुल सही है। Zygospore is formed by the reduction division, जी नहीं, वो तो फ्यूजन से बनता है। जो गैमेटेंजिया होते हैं जब वो दो फ्यूज करते हैं तब जो आपका जाइगोस्पोर बनता है, रिडक्शन डिवीजन से नहीं बनता है। तो ये इनकरेक्ट लिखा है, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वो 29 है, which of the following is correct about dinoflagellate. तो डाइनोफ्लैजिलेट के लिए बिल्कुल करेक्ट बताना है। फर्स्ट लिखा गया the cell wall is made up of protein rich layer called pellicle, they have two flagella both arrange longitudinally, rate of reduction reproduction is slow, या फिर they are mainly responsible for red tides.
तो हमें करेक्ट बताना है। They cell wall is made up of protein, ये तो यूग्लिनोइड्स के अंदर होता है, डाइनोफ्लैजिलेट के अंदर नहीं होता है। They have two flagella both arrange longitudinal, ये भी यूग्लिनोइड्स के अंदर होता है, डाइनोफ्लैजिलेट में नहीं होता। रेट ऑफ रिप्रोडक्शन यहाँ पर फास्ट होता है, स्लो नहीं होता है। और they are mainly responsible for red tides, ये बिल्कुल सही है, लाइक गोनियोलेक्स। तो यहाँ पर ये जो लिखा हुआ है ये करेक्ट लिखा हुआ है, तो आंसर आ जाएगा option D. Okay, last question है क्वेश्चन नंबर थर्टी हमारा। Read the given statement that describe the certain infectious particle. तो हमें बताना है कि ये स्टेटमेंट लिखी गई यहाँ पर टोटल फोर और ये किस चीज़ को बताती है। पहले स्टेटमेंट को रीड करते हैं। It was discovered by T O Denier as found to be smaller than virus. It cause potato spindle tuber disease. It is a free RNA particle that lacks the protein coat and it has low molecular weight RNA as genetic material. तो which of the following is reference. तो यहाँ पर ये जो चारों स्टेटमेंट है किसको रेफर कर रही है, वायरस को, वायरोइड को, वायरोइन को या फिर बैक्टीरियोफेज। टीओ डायनियर ने वायरोइड को डिस्कवर किया था, तो यहाँ पे सिंपल सा हमारा आंसर आ जाएगा वायरोइड। सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत बार यहाँ से क्वेश्चन आ चुके हैं। तो ये सब कुछ था इस वीडियो को लेकर। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।